चैनल में। तो चलिए हम आज की वीडियो शुरू करते हैं। तो आज की वीडियो भी लेके आई हूँ आपके लिए एक न्यू ट्रिक के साथ। तो पहले मैंने एक बड़े साइज़ में आपको एक नई ट्रिक के साथ बैग सिखाया था। तो किसी ने मुझे बोला था कि उन्हें छोटे साइज़ का चाहिए, तो मैं ये नई ट्रिक लेके आई हूँ। देखिए, तो ये बहुत ही स्टिफ हमारा इस तरीके से बैग बनता है। तो आप देख सकते हैं बिल्कुल भी इसकी शेप ख़राब नहीं होती, जैसे मर्जी आप इसे रखिए, क्योंकि हमने इसमें नया डिज़ाइन बनाया है। देखिए इस तरीके से अंदर की तरफ कार्डबोर्ड वाला डिज़ाइन मैंने इसमें बनाया है। सारे रिमूवेबल कार्डबोर्ड हैं, ये वॉशेबल है, आप इसे ईज़िली कार्डबोर्ड निकाल के मशीन वॉश कर सकते हैं। सबसे बड़ी बात है इसकी शेप बिल्कुल भी ख़राब नहीं होती, तो आप इसमें जो भी कपड़े रखेंगे वो बिल्कुल एज इट इज़ रहेंगे, उनकी बिल्कुल भी शेप ख़राब नहीं होने वाली है। बनाने में बहुत आसान है, बहुत सिर्फ कपड़े के दो पीसेस को जॉइन करके मैंने इसे बनाया है। तो इसका बड़ा साइज़ भी मैंने अपलोड किया था, तो आपकी रिक्वेस्ट पे मैं छोटा साइज़ लेके आई हूँ। तो देखिए इस तरीके से दो पीसेस लेने हैं हमें कपड़े के। यह है थर्टी थ्री इंच और इस तरीके से मैंने लिया है ये टेन पॉइंट फाइव इंच। अब बड़ा वाला पीस उसके मेज़रमेंट भी बता देती हूँ। ये मैंने लिया थर्टी पॉइंट फाइव इंच और इस तरीके से हमने इसे लिया है थर्टीन इंच। तो ये इसके मेज़रमेंट थे। अब हमें क्या करना है, दोनों का हमने सेंटर पॉइंट लिया है। सेंटर पॉइंट को मिलाते हुए आपको इसे इसके ऊपर रखना है, देखिए, और हमें इन्हें दोनों पीसेस को जॉइन कर लेना है। यहाँ पे सिलाई लगा लीजिए। तो ये हमने लगा ली यहाँ पे सिलाई। तो दोनों तरफ से हमारी सिलाई लग गई। थोड़ा थोड़ा सा छोड़ दिया है साइडों से वन फोर्थ इंच इस तरीके से। अब हम इसे सीधा कर लेते हैं और यहाँ पे हमें पहले ज़िप लगानी है। तो यहाँ से 1.5 इंच पे हमें यहाँ से कट करके इसे अलग कर लेना है। तो ये मैंने कट करके अलग कर लिया। अब यहाँ पे हम इंसर्ट करेंगे ज़िप को। तो ज़िप ली है इस तरीके से, रनर मैंने इंसर्ट किए हुए हैं पहले से ही, आप बाद में भी डाल सकते हैं। सीधी तरफ अंदर की तरफ रखनी है और हम ज़िप को फिनिश करेंगे पट्टी से। और मैंने ये अप्रॉक्सीमेट 1.5 इंच की पट्टी ली है ज़िप को फिनिश करने के लिए। इस तरीके से रखते हुए देखिए हम इस पे पूरे पे सिलाई लगा लेंगे। तो सिलाई लगाने के बाद आपको इसे अंदर की तरफ को पलट लेना है। इस तरीके से अगर आप ज़िप लगाएंगे तो ज़िप फिनिशिंग से बनती है और काफ़ी टाइम तक ज़िप ख़राब नहीं होती। और हमने उस पर लगा लिया है टॉप स्टिच। और अब इसे अंदर की तरफ को फोल्ड करते हुए सिलाई लगा लीजिए। तो ये हमारी ज़िप हो गई एक तरफ से अटैच। तो ज़िप को हमने अटैच कर लिया है। अब दूसरे वाला पीस जो हमने कट करके अलग किया था उसे भी हम इसके साथ ज्वाइन कर लेते हैं। तो इसे इसके ऊपर रखना है और फिर से ज़िप को फिनिश करने के लिए मैंने एक पट्टी ली है सेम 1.5 इंच की। इसे हम रखेंगे नीचे की तरफ। तो एक कपड़ा नीचे की तरफ, दूसरी पट्टी ऊपर की तरफ, बीच में ज़िप, और हम इस पे पूरे पे लगा लेंगे सिलाई।
तो ये मैंने लंबाई में सिलाई लगा ली है। अब इसे इस तरीके से पलट लेना है और पहले आपको टॉप स्टिच लगा लेना है जिप के ऊपर की तरफ। ये देखिए, यहाँ पे लगा लीजिए आप टॉप स्टिच। तो हमारा टॉप स्टिच लग गया। अब ये जो एक्स्ट्रा पट्टी है इसे अंदर की तरफ को फोल्ड करते हुए हम सिलाई लगा लेंगे। तो ये हमारे ज़िप हो जाएगी इंसर्ट बिल्कुल फिनिशिंग के साथ। अब हमें क्या करना है, एक्स्ट्रा ज़िप को कट कर लेते हैं और हमें इसके अंदर लगानी है पॉकेट्स। तो मैंने सीधा सीध में इसके निशान लगा लिए हैं। एक पॉकेट हम यहाँ लगाएंगे, एक पॉकेट हम यहाँ लगाएंगे। और इसके मेज़रमेंट बता देती हूँ आपको। मेज़रमेंट आप स्क्रीन पे देख सकते हैं दोनों के। ये हमारा साइडों से फोल्ड हो जाएगा और इस कट के बराबर आ जाएगा। और एक पीस हमें लगाना है बीच में, ये हमारी सेंटर में लगेगी पॉकेट। और इसके मेज़रमेंट भी आपको बता देती हूँ क्या है, स्क्रीन पे देख सकते हैं आप। और इसे भी हमें साइडों से देखिए मैंने फिनिश कर लिया। तो एक यहाँ पे आ जाएगी, एक बीच में आ जाएगी और एक साइड में आ जाएगी। अब हम इस पे सिलाई लगा लेते हैं। तो यहाँ से लेके यहाँ से फोल्ड कर लीजिएगा, सिलाई लगा लीजिए। सेम सेंटर वाली को बीच में से फोल्ड करके और इसे यहाँ पे फोल्ड करके सिलाई लगानी है। तो देखिए मैंने सिलाई लगा ली है और यहाँ नीचे से ओपन है, इसे इस तरीके से करते हुए यहाँ पे भी सिलाई लगा लीजिए। तो ये हो गई हमारी पॉकेट्स अटैच। एक पॉकेट यहाँ बन गई, एक बीच में और एक साइड में। अब हमें क्या करना है, इसे दूसरी तरफ को टर्न कर लेते हैं और साइडों से इसे बॉक्स शेप में बनाते हैं। तो यहाँ से देखिए इसे इस तरीके से फ्लैट बिछाते हुए रखना है आपको और दूसरी तरफ से भी आपको इस तरीके से इसे बिठा लेना है और दोनों तरफ आपको सिलाई लगा लेनी है। तो दोनों तरफ सिलाई लगा ली है, साइड से थोड़ा थोड़ा आपको छोड़ देना है देखिए, ताकि हमें सिलाई लगाने में इजी हो। उसके बाद फिर आपको इसे घुमा लेना है दूसरी तरफ और यहाँ पे भी आपको सिलाई लगा लेनी है। सेम ऐसे ही दूसरी तरफ से भी आपको सिलाई लगा लेनी है। तो ये दोनों तरफ हमने सिलाई लगा ली। अब इसे दोबारा से पलट लेना है आपको। यहाँ पे हम सिलाई लगाएंगे, ये देखिए इसे पकड़ना है और यहाँ पे भी आपको सिलाई लगा लेनी है। और इस तरफ भी आपको सिलाई लगा लेनी है, देखिए ये वाली। तो दोनों सिलाइयाँ लग गई। अब बीच वाली सिलाई को पकड़ते हुए आपको यहाँ पे भी सिलाई लगा लेनी है। तो ये हमारा बॉक्स शेप में आ जाएगा, बिल्कुल ऑर्गेनाइज़र बिल्कुल रेडी हो गया। अब हम रफ एजिस को फिनिश कर लेते हैं सिंपल पट्टी से। आप चाहें तो कर सकते हैं, ऑप्शनल है। तो फिनिश करने के बाद ये देखिए इस तरीके से हम पट्टी से पूरा इसे फिनिश कर लेंगे।
तो देखिए मैंने रफ एजिस को सिंपल पट्टी से फिनिश कर लिया है। तो ये हमारा ऑर्गेनाइज़र हो गया बिल्कुल फिनिश। अब हम इसे कर लेते हैं सीधा। और अब हमें क्या करना है, एक पॉकेट हमें इसके यहाँ पीछे की तरफ भी लगानी है। तो इसमें मैं यहाँ पे पीछे की तरफ भी पॉकेट लगा रही हूँ ताकि ये चारों तरफ से मेरा बिल्कुल स्टिफ और अच्छा बने ऑर्गेनाइज़र। तो इस हिसाब से मैंने पॉकेट ली है। इस पॉकेट के आपको मेज़रमेंट बता देती हूँ। ये है थर्टीन इंच और ये है इलेवन पॉइंट फाइव इंच। अब इसे भी हमें दो साइडों से फोल्ड करते हुए फिनिश कर लेना है। तो दो तरफ से मैंने फिनिश कर लिया। अब इस पॉकेट को हम यहाँ पीछे की तरफ अटैच कर देंगे। तो दोनों तरफ से फोल्ड करते हुए देखिए इस तरीके से हम इस पर सिलाई लगा लेंगे। तो दो ही तरफ से आपको इस पर सिलाई लगानी है, एक यहाँ ऊपर की तरफ और एक यहाँ पे नीचे की तरफ। ये देखिए, तो दोनों तरफ मैं सिलाई लगा लेती हूँ, फिर आपको दिखाती हूँ। तो देखिए दोनों तरफ सिलाई लगा ली, एक पॉकेट पीछे की तरफ बन गई। अब हम इसका बेस बना लेते हैं। तो बेस के लिए मैं लेने वाली हूँ कार्डबोर्ड, और कार्डबोर्ड के लिए एक हम सिंपल सा थैला तैयार करेंगे। तो ये हमने फ्लैट बिछा लिया और ये मैंने ले लिया कार्डबोर्ड। कार्डबोर्ड के मेज़रमेंट आप स्क्रीन पे देख सकते हैं। और ये मैंने लिया है कपड़ा पॉकेट बनाने के लिए। देखिए इस तरीके से साइडों से फोल्ड कर लेना है दोनों तरफ से आपको, और उसके बाद साइडों से सिलाई लगाते हुए एक सिंपल सा थैला सा रेडी कर लेना है। अब हम इसे कार्डबोर्ड को इसमें डाल देते हैं। तो ये हमारा हो गया बेस के लिए रेडी। तो अब मैं इसमें सब में कार्डबोर्ड डाल देती हूँ और आपको दिखाती हूँ कि फाइनल इसकी फिनिशिंग कैसी आई है। तो इसके साइज़ का कार्डबोर्ड कट किया है, साइड में डाल देते हैं। तो दोनों साइड वाले मैंने डाल दिए पहले और उसके बाद हम इसे सीधा कर लेंगे। सो साइड वाले डालने के बाद आपको इसे सीधा कर लेना है और उसके बाद यहाँ पे जो आगे की तरफ वाला है ये वाला कार्डबोर्ड हमें डालना है। तो दोनों साइड वाले चले गए। अब हम इसे इंसर्ट करेंगे। देखिए इसके बराबर लिया है मैंने और यहाँ से हम इसे देखिए इंसर्ट कर लेंगे। ये मैंने कर लिया इंसर्ट। तो तीनों साइड वाले आ गए। तो ये हो गया हमारा। अब हम इसमें डाल लेते हैं सेंटर वाला जो हमने बीच के लिए बनाया था। तो बहुत स्टिफ और बहुत अच्छा ऑर्गेनाइज़र हमारा बन के ये रेडी होता है और वॉशेबल भी है। जब भी वॉश करना है कार्डबोर्ड को निकाल के आप इसे वॉश भी कर सकते हैं।
और जब चाहें कार्डबोर्ड चेंज कर लीजिए, इसमें नए वाले कार्डबोर्ड डाल लीजिए। तो ये हमारा ऑर्गेनाइज़र हो गया बिल्कुल रेडी। तो अब मैं आपको इसमें कपड़े रख के दिखाती हूँ, स्पेस वगैरह इसमें कितना है और इसमें काफ़ी सारे आपके कपड़े आ जाते हैं। तो सूट रख सकते हैं, तय लगा के शर्ट रख सकते हैं, पैंट रख सकते हैं, अपनी साड़ी को तय लगा के रख सकते हैं। और जो भी इसमें कपड़े रखेंगे उनकी तय बिल्कुल भी ख़राब नहीं होगी, क्योंकि ये काफ़ी अच्छा हमारा ऑर्गेनाइज़र बन के रेडी हो जाता है। ये देखिए, तो ये प्यारा सा हमारा ऑर्गेनाइज़र बन के रेडी हो चुका है। तो I hope आपको वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आई तो कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। तो जो मैंने पहले बड़े साइज़ में बनाया था वो आपको काफ़ी पसंद आया था, तो आपने रिक्वेस्ट की थी छोटे साइज़ में बनाने के लिए, तो मैं आपके लिए छोटा साइज़ लेके आई हूँ। वीडियो अच्छी लगे तो कमेंट ज़रूर कीजिएगा। जल्दी मिलते हैं नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए थैंक यू.